अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम कुछ database सिस्टम्स के कुछ मज़ीद एडवांटेजेस पे बात करते हैं। हम इससे पहले भी एक वीडियो में कुछ एडवांटेजेस ज़िक्र कर चुके हैं, इसलिए अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप इससे पहले वाली वीडियो भी ज़रूर देखें। तो चलते हैं कुछ मज़ीद एडवांटेजेस की तरफ। जिस तरह आपके सामने यहाँ पे लिखा है कि data consistency, data security, faster development of new applications, economy of scale, better concurrency control और better backup and recovery procedures. अब ये सिक्स जो है ना एडवांटेजेस है आपके पास database सिस्टम्स के। अब हम अब हम इनको वन बाय वन देख लेते हैं। डाटा कंसिस्टेंसी से क्या मुराद है कि आप ये database का आपके पास कैसे एडवांटेज है कि आपके पास कोई भी चेंज अगर आप करना चाहते हैं database के अंदर तो वो एक कंसिस्टेंट चेंज होगा, ठीक है। या आप एक डाटा को आप ये वो चेंज भी जो आप चेंज करेंगे वो चेंज भी आपके पास मैनेजेबल और कंट्रोल्ड होगा, ठीक है। आप अपने हिसाब से उसको चेंज करेंगे और आप ये देखेंगे कि मैं एक डाटा में एक पैरामीटर में अगर एक आइटम में मैं चेंज कर रहा हूँ तो इस चेंज का दूसरे आइटम्स पे और दूसरे उससे उससे रिलेटेड डाटा पे क्या फ़र्क पड़ेगा। तो इसलिए आप कंसिस्टेंट चेंज आप आ, करते हैं database के अंदर। और ये हमारे पास जो database है वो डाटा कंसिस्टेंसी में हेल्पफुल होता है, ठीक है। कि आपके पास जो चेंज है या आप जो उसको डाटा को एडिट करना चाह रहे हैं या अपडेट करना चाह रहे हैं तो वो भी कंट्रोल्ड और एक मैनेजेबल वे में है, ठीक है। यानी आप देखेंगे कि इस चेंज का उसके रिलेटेड डेटा पे क्या फ़र्क पड़ रहा है, तो इसे हम डाटा कंसिस्टेंसी का नाम देते हैं। अब हम आ जाते हैं बेटर डाटा सिक्योरिटी पर, ठीक है। अब एक database सिस्टम है, उसके अंदर यूज़र्स है, एम्प्लॉयज़ है या यूज़र्स किसी भी किस्म के हो सकते हैं। तो database management system को पता है कि कौन सा यूज़र कौन से डाटा को एक्सेस कर रहा है और वो क्या उधर परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। तो जो एक्सेसिंग है, अगर कोई भी जो स्टाफ का मेंबर है या एम्प्लॉई है तो डेटाबेस मैनेजमेंट के पास वो डिटेल्स हैं कि ये यूज़र कौन से डाटा को एक्सेस कर रहा है और इसके पास एक्सेस कौन सी है, ठीक है। और अगर अगर एक डाटा की अगर उसके पास एक्सेस नहीं है तो वो उसको एक्सेस नहीं कर सकता, तो ठीक है। तो ये एक्सेस के and accessing which part of data, तो आपके पास आप उसको एक्सेस जो देना चाहते हैं वो ही आप दे सकते हैं।
अब आ, इसके बाद मज़ीद बात आ जाती है फास्टर एप्लीकेशन डेवलपमेंट। आपने एक दफ़ा डाटा स्टोर कर दिया, ठीक है। अब हम यहाँ पे एक एग्जांपल ले लेते हैं स्टूडेंट्स की, कि स्टूडेंट्स का डाटा जब आपने स्टोर कर लिया है, ठीक है, अब आपने एग्जामिनेशन के लिए स्टोर किया है, अब आप चाहते हैं हम इसको अटेंडेंस के लिए भी यूज़ करें, या आप लाइब्रेरी के एप्लीकेशन के लिए भी यूज़ करना चाहते हैं, ठीक है, या आप स्टूडेंट की रजिस्ट्रेशन पर्पज़ के लिए आप यूज़ करना चाहते हैं। तो अगर आप एक नई एप्लीकेशन डेवलप करना चाह रहे हैं तो एग्जिस्टिंग डाटा को आप यूज़ कर सकते हैं। तो आपके पास पहले से जो डाटा मौजूद है आप उसकी हेल्प, उसको आप यूटिलाइज करते हुए एक न्यू एप्लीकेशन डिज़ाइन कर सकते हैं। तो इसे हम फास्टर एप्लीकेशन डेवलपमेंट का नाम देंगे। अब हम चलते हैं नेक्स्ट एडवांटेजेस की तरफ। इकोनॉमी ऑफ स्केल मींस आपके पास एक किस्म का डाटा डिफरेंट एप्लीकेशंस के लिए काम आ सकता है, ठीक है। एडमिशन डिपार्टमेंट का डाटा लैब अटेंडेंस के लिए या लाइब्रेरी के लिए या एग्जामिनेशन रिकॉर्ड के लिए भी यूज़ हो सकता है। तो स्केल, इसे आप इकोनॉमी ऑफ स्केल का नाम देते हैं कि एक किस्म का डेटा आपको बार बार स्टोर नहीं करना पड़ा, आप वही डाटा से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस परफॉर्म कर सकते हैं। अच्छा, अब हम चलते हैं अपने पास नेक्स्ट एडवांटेज की तरफ, better concurrency control. Concurrency control से मुराद ये है, अब यहाँ पे एक फेमस एटीएम्स की एग्जांपल है। आप सब लोग एटीएम यूज़ करते हैं, तो देखें आप पूरे मुल्क में एक बैंक की हज़ारों लाखों जो है एटीएम्स इंस्टॉल है, और एट अ टाइम वहाँ पे यूज़र्स जो है ना पैसे विदड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है। तो उनका आपस में क्लैश कभी एक यूज़र का दूसरे यूज़र के साथ कभी क्लैश नहीं आता, ठीक है। या ये नहीं है कि अगर एक सिटी में डिफरेंट डिफरेंट एटीएम इंस्टॉल है तो वो एट अ टाइम पे जो मिलियन ऑफ यूज़र्स हैं, जो थाउजेंड्स ऑफ यूज़र्स हैं, वो एट अ टाइम पे यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। वो एक सेंट्रलाइज सब एटीएम्स एक सेंट्रलाइज database के साथ अटैच है, ठीक है। तो वो एक सेंट्रलाइज database के थ्रू काम कर रही हैं और हर यूज़र उनको एट अ टाइम पे एक्सेस कर रहा है। तो ये आपके पास बेटर कंकरेंसी कंट्रोल, इसको आप नाम दे देते हैं, ठीक है। और ये एक एफिशिएंट मैनर में सारे जो काम है वो आपके पास सारे टास्क परफॉर्म हो रहे हैं। अब आ जाते हैं हम बैकअप की तरफ। आपने एक database management system बना दिया है तो आपके लिए ये ज़रूरी है कि आप उसका बैकअप भी रखें या आप उसका पीरियडिकली बैकअप लें, मीन्स उसका वीकली लें, वीकली या आप मंथली, ठीक है। तो वीकली आपको, आपका जब बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है तो अब ये आपके जो है काम पे डिपेंड करता है कि क्या आप डेली बैकअप लेना चाहते हैं, आप वीकली बैकअप लेना चाहते हैं, या आप मंथली तौर मंथली बैकअप लेना चाहते हैं। तो आप डेटाबेस मैनेजमेंट के थ्रू आप एक बेटर बैकअप और रिकवरी भी आप परफॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पे आज की वीडियो एंड होती है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मज़ीद इस तरह की वीडियोस के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, और अगर इसके बारे में कुछ आपने आज की वीडियो के बारे में कुछ क्वेश्चन है आप मुझे नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।